चलिए इस लेक्चर में हम लोग अपने Highwaay Engineering के SET-2 से रिलेटेड जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम लोग उसका डिस्कशन करते हैं। तो चलिए मैं आपको दो दो क्वेश्चंस दिखाते चलता हूं और फिर हम लोग उसका डिस्कशन करते चले जाएंगे। तो क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन क्या है, देखिए दो क्वेश्चन मैंने दिया है। पहला question, the energy required to haul unit load through the unit distance is lesser in case of. Question अगर नहीं समझ में आ रहा होगा जिनको, मैं उनको क्वेश्चन समझाता हूं, ध्यान दीजिएगा। क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, the energy required to haul unit load through unit distance. मतलब क्या है, ये मान लीजिए ये रोड है और ये हमारा रेलवे लाइन है, तो यूनिट लोड को हॉल करने में, हॉल करना मतलब क्या, लोड को ले जाने में, है ना, ये यूनिट लोड हम लोग ले जा रहे हैं। एक रेलवे में भी हमारा यूनिट लोड जा रहा है ना, ट्रेन का इंजन, मालगाड़ी को देखते हैं ना चलता है रेलवे लाइन पे, और इसमें ट्रक पे हम लोग माल भर के ले जाते हैं। तो जब यूनिट डिस्टेंस में, जब यूनिट डिस्टेंस हमारा कवर करेगा यूनिट लोड, है ना, हम लोग एक यूनिट लोड को यूनिट डिस्टेंस कवर करा रहे हैं, यूनिट डिस्टेंस उसका ट्रांसपोर्टेशन उसका कर रहे हैं, हम लोग उसको ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। ऐसे मानिए कि एक केजी लोड को हम लोग एक मीटर हम लोग उसको ले जा रहे हैं ट्रेवल करा के, तो किसमें हमारा एनर्जी कम लगेगा, रेलवे के केस में कि रोड के केस में? ध्यान रखिएगा रेलवे के केस में कम एनर्जी लगता है। देखते हैं ना कि एक रेल इंजन 55, 60, 65 रेलगाड़ी के डब्बों के डब्बे को खींच लेता है अकेले, भरा हुआ मालगाड़ी के डब्बे को एक रेल इंजन अकेले खींच लेता है, जबकि एक ट्रक में तो सिर्फ एक ट्रक, एक ही ट्रक को खींच सकता है, उसमें तो 5-6 ट्रक हम लोग ऐड करके नहीं रखते हैं। तो इसलिए कॉमन सेंस है कि यूनिट लोड को हॉल करने में, यूनिट लोड को हॉल करने में जो एनर्जी लगता है वो रेलवे के केस में कम लगता है, रोड के केस में ज़्यादा लगता है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो ऑप्शन, तो क्वेश्चन नंबर ए का जो आंसर है वो है रेलवे, बी नंबर। ये दो दो ऑप्शन वाले क्वेश्चन ही मुझे मिले हैं, तो हम लोग इसी पे डिस्कशन करते हैं। और अगर फिर हमें पूछ देगा कि अगर वाटर वे दे देगा तो वाटर वे में रेलवे से कम लगता है, सबसे कम में लगता है वाटर वे में, उससे ज्यादा लगता है रेलवे में, उससे ज्यादा रोड में, और उससे भी ज्यादा हमें लगता है प्लेन के केस में, ध्यान रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, among the different modes of transportation, transportation के जितने भी अलग-अलग तरह के जो मोड्स हैं, travelling by water is, water के द्वारा जो ट्रेवलिंग करना होता है वो क्या होता है, सबसे स्लोएस्ट, हम लोगों ने कंपेयर किया था ना, सबसे फास्टेस्ट एयरप्लेन के द्वारा और सबसे स्लोएस्ट हमारा वाटरवे के द्वारा, तो ऑप्शन नंबर बी स्लोएस्ट, है ना। चलिए ये दो ऑप्शन खत्म, दो क्वेश्चन। चलिए अगला दो क्वेश्चन देखिए आप स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर 3, The roads which can be used by traffic in all season, जिस रोड को हम लोग हर सीजन में यूज कर पाए उसको हम लोग ऑल वेदर रोड्स बोलते हैं। और जिस रोड को हम लोग सिर्फ और सिर्फ बरसात मतलब गर्मी और ठंड के मौसम में यूज कर सकेंगे, उसे बरसात के मौसम में यूज नहीं कर पाएँगे, उसको हम लोग फेयर वेदर रोड बोलते हैं, है ना। ऐसा रोड जिसको हम लोग बरसात के केस, बरसात के मौसम को छोड़ के बाकी हर तरह के मौसम में यूज करेंगे उसको फेयर वेदर रोड। और जबकि ऐसा रोड जिसको हम लोग हर मौसम हर सीजन में यूज करेंगे ऑल वेदर रोड, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए ध्यान रखिएगा। अगला question, question number four, camber is referred as. Camber हमारा क्या है, क्रॉस स्लोप या लॉन्गिट्यूडिनल स्लोप? तो कैम्बर हमारा क्रॉस स्लोप है ना। हमारा ये रोड है, ये रोड की चौड़ाई के अलोंग लॉन्गिट्यूडिनल जो स्लोप होगा वो रोड के अलाइनमेंट के अलोंग होगा। रोड की लंबाई के अलोंग जो स्लोप देंगे हम लोग उसको लॉन्गिट्यूडिनल स्लोप बोलेंगे। लेकिन ये जो कैम्बर है हमारा रोड के चौड़ाई के डायरेक्शन में हम लोग देते हैं, रोड के विद्युत के डायरेक्शन में, तो इसीलिए हम लोग इसको लेटरल स्लोप या फिर हम लोग इसको क्रॉस स्लोप या ट्रांसवर्स स्लोप भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। हो सकता है आपके एग्जाम में क्रॉस स्लोप के जगह ट्रांसवर्स स्लोप ही लिखा हुआ मिले या लेटरल स्लोप भी लिखा हुआ मिल सकता है, तो सबका एक ही मतलब है, transverse slope, cross slope, lateral slope, सब एक ही स्लोप है। रोड के विद्युत के डायरेक्शन में जो स्लोप होगा वही हमारा कैम्बर होता है, वही हमारा क्रॉस स्लोप होता है। और रोड के लेंथ के, रोड के अलाइनमेंट के डायरेक्शन में जो स्लोप है वो रोड का लॉन्गिट्यूडिनल स्लोप होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव और six. Question number five, the maximum width of a vehicle. Option देखिए यहाँ पे एक्चुअली 2.5 वाला मैंने आपको एक चार्ट दिखाया था, ओरिजिनल में होता है ये 2.44, लेकिन आईआरसी ने, इंडियन रोड कांग्रेस ने इंडियन रोड के केस में उसे मॉडिफाई करके 2.5 मीटर लिखा है। लेकिन अगर आपको कहीं वैसा क्वेश्चन में लिखा हुआ मिले कि आईआरसी के द्वारा इंडियन रोड के, के केस में मैक्सिमम विड्थ कितना होगा तो 2.5 मीटर मारिएगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दिया है मैक्सिमम विड्थ ऑफ व्हीकल कितना लेंगे तो 2.44 मारिएगा। थोड़ा कंट्रोवर्सी है इसमें, अलग-अलग गूगल पे भी आप सर्च करेंगे ना तो आपको अलग-अलग आंसर मिलेगा, कहीं पे 2.44, कहीं पे 2.5, but I will suggest you कि आप 2.44 ही मारिएगा, ठीक है। ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं दोनों में ऐसे। Question number six, the amount of super elevation is calculated by, simple सा ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया हुआ है, E is equal to V square by one twenty seven R, और ऑप्शन नंबर बी में V by one twenty seven R, तो हमेशा we square वाला टर्म होगा हमें हमारा ना, तो option number A V square by one twenty seven R, बहुत ईजी था। चलिए अब अगला दो क्वेश्चन देखिए आप।
<coughs> For hill roads the value of limiting gradient has been fixed as option number A one in fifteen, option number A one in twenty. ध्यान रखिएगा, मैंने आपको चार्ट दिखाया था लिमिटिंग ग्रेडियंट वाला जब पढ़ाया था कि हिल रोड के केस में हम लोगों का जो लिमिटिंग ग्रेडियंट का वैल्यू है वो हम लोग वन इन फिफ्टीन, एक बटे पंद्रह लेते हैं, ध्यान रखिएगा। तो option number A is our correct answer. Question number eight, the general topography of the area is shown by. किसी भी एरिया का, किसी भी लोकेलिटी का हम लोग जो जनरल टोपोग्राफी होता है वो किस मैप से दर्शाते हैं, तो इंडेक्स मैप से। अभी हम लोगों ने की मैप के बारे में चर्चा किया था ना, की मैप वैसा मैप होता है जहां पे हम लोग जो महत्वपूर्ण जगहों को जोड़ने वाले सड़क को लेके हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। महत्वपूर्ण जगहों को जोड़ते हुए जो सड़क आगे बढ़ते चले जाए वो हमारा की मैप होता है। लेकिन इंडेक्स में, इंडेक्स मैप मतलब जो भी जनरल टोपोग्राफी है, जो भी वहां का भौगोलिक विवरण है, हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं इंडेक्स मैप से, यानी हमारा आंसर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन और ten. Question number nine, road alignment should avoid dash through rocks. Option number A cutting, option number B filling. आप भी थोड़ा सा माइंड लगाइए, कॉमन सेंस है ये कि हम लोग जो रोड अलाइनमेंट जो फिक्स करेंगे हम लोग उसमें क्या अवॉइड करेंगे। ऑब्वियस बात है, हम लोग कटिंग अवॉइड करेंगे ना, रॉक को कट करने में बहुत मेहनत है, बहुत सारा अगर हार्ड रॉक मिल गया तो वो अच्छे से कट भी नहीं होगा। रॉक को कटिंग करने में बहुत खर्च है, स्पेशल मशीनरी, ट्रेंड वर्कफोर्स है ना, स्किल्ड लोग चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, बहुत ज्यादा पैसे खर्च होते हैं। अगर रॉ रॉक को अच्छे तरीके से हम लोग नहीं कट कर पाए तो क्रैक्स वगैरह भी डेवलप हो जाता है ना। तो इसीलिए हम लोग हमेशा कटिंग को अवॉइड करेंगे, नहीं चाहते हैं कि हमारा कटिंग हो, इसलिए हम लोग अलाइनमेंट को फिक्स करते वक्त इस चीज को ध्यान में रखेंगे कि हमको रॉक को, पत्थरों को कट करने की नौबत ना आए, है ना। फिलिंग तो हम लोग आसानी से कर सकते हैं ना, उसमें तो बाहर से मटेरियल लाए, फिल किए, कॉम्पैक्शन किए, हमारा काम हो गया। कटिंग में मुश्किल है, खासकर रॉक में। Question number ten, the reconnaissance survey is called. जब मैंने बताया था, मैंने पढ़ाया था रिकॉनेसेंस सर्वे, रिकॉनेसेंस मतलब क्या होता है वर्ड का मतलब टोह लेना, खोजबीन करना। हम लोग इसमें बताए थे ना, इस सर्वे में हम लोग क्या करते हैं, तीन चार लोगों का एक ग्रुप, एक समूह खोजबीन करने निकलता है, टोह लेने निकलता है, और जो जो उसे चीज मिलते जाता है, महत्वपूर्ण चीज जिसे वो लगता है कि रोड के अलाइनमेंट फिक्स करने में इसके में इसकी आवश्यकता पड़ेगी, रोड को बनाने में इसकी जरूरत पड़ेगी, वो उन चीजों को मार्क करते चलता है। उसी को हम लोग बोलते हैं रेकी करना। दूसरा वर्ड रेकी करना मतलब किसी जगह की जांच परख करना, टोह लेना, वहां के बारे में आइडिया प्राप्त करना, उसी को बोलते हैं रेकी। तो रिकॉनेसेंस वर्ड का ही सिनोनिम है रेकी वर्ड, है ना। दोनों एक ही चीज है, रिकॉनेसेंस बोलिए या रेकी बोलिए, दोनों का मतलब होता है टोह लेना, कहीं किसी जगह की ना वहां पे वहां की जानकारी हासिल करना। तो option number B, reconnaissance survey is also called recce.
तो ये तो सिनोनिम का जो भी जिसको भी थोड़ा बहुत इंग्लिश पता होगा वो इसी से बना देगा, इसको तो ट्रांसपोर्ट हाईवे को जानने की जरूरत भी नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 देखिए स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर 11 है हमारा, the final survey of road alignment is called location survey या प्रीलिमिनरी सर्वे। प्रीलिमिनरी सर्वे तो हम लोग पहले ही करते हैं, सेंटर लाइन को फिक्स करने के पहले, तो ये तो हमारा कभी भी फाइनल सर्वे होगा नहीं। तो हमारा जो फाइनल सर्वे होता है वो लोकेशन सर्वे होता है, ध्यान रखिएगा, मैंने थ्योरी में आपको पढ़ाया भी है, लिखाया भी था स्पेशली। जो हमारा फाइनल सर्वे होता है रोड अलाइनमेंट का, वो हमारा लोकेशन सर्वे होता है। Option number A is the correct answer. 12 number question, the most common stabiliser used in the road construction. जो रोड के कंस्ट्रक्शन में हम लोग जो स्टेबिलाईजर्स को यूज करते हैं, स्टेबिलाईजर को यहाँ पे आप बाइंडर समझिएगा कि हम लोग बाइंडर्स को यूज करते हैं, वो कौन कौन सा होता है। Option number A cement and bitumen, option number B stone and bitumen. Stone कभी स्टेबिलाईजर का काम ही नहीं करेगा, स्टोन तो कभी हमारा बाइंडर हो ही नहीं सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमेशा सीमेंट और बिटुमिन। सीमेंट हमारा बाइंडर की तरह काम करके हम लोग उसको सीमेंट कंक्रीट रोड बनाते हैं, और बिटुमिन का हम लोग यूज करके हम लोग बिटुमिन कंक्रीट रोड बनाते हैं, फ्लेक्सिबल पेवमेंट। चलिए, यानी option number A cement and bitumen. Next question, question number 13 and 14, 13 number question, soil which can be used as a good subgrade material. ध्यान रखिएगा ये लोम सॉइल होता है। लोम सॉइल हमारा बहुत ही फाइनर पार्टिकल्स वाला होता है, इसका कॉम्पैक्शन बहुत ही अच्छे तरीके से होता है, है ना। तो लोम सॉइल इसका आंसर होगा option number A. Soil mechanics में आप लोगों ने अलग-अलग तरह के मिट्टियों के बारे में पढ़ा होगा तो आपको इसके बारे में आइडिया होगा। तो option number A is the correct answer, loam soil. 14 number को, blast furnace slag is in a road aggregate. Blast furnace slag is a road aggregate. ये जो ब्लास्ट फर्नेस स्लैग होता है, जो रोड एग्रीगेट्स की तरह हम लोग यूज करते हैं इसको, ये क्या होता है? नेचुरल होता है या आर्टिफिशियल होता है? मैंने जब रोड एग्रीगेट्स पढ़ाया था आप लोगों को तो मैंने इसके बारे में बताया था blast furnace slag. Blast furnace slag basically क्या होता है? एक वेस्ट मटेरियल होता है। जब हम लोग स्टील को, है ना, लोह अयस्क को, आयरन ओर को गला के जब स्टील बनाते हैं तो उसी टाइम ना ये एक इंप्योरिटी होता है, एक वेस्ट मटेरियल निकलता है हमारा लोहे को पिघलाने के क्रम में। तो ये एक आर्टिफिशियल मटेरियल हुआ ना, नेचुरली कहां से है आएगा ये, है ना। तो जब हम लोग स्टील बनाते हैं स्टील प्लांट में, तो जब हम लोग आयरन ओर को, लोह अयस्क को गलाते हैं, तो जो भी गंदगी वहां से निकलता है, जो इंप्योरिटी होता है, वही हमारा ब्लास्ट फर्नेस स्लैग होता है। यानी ये एक आर्टिफिशियल मटेरियल है, ये प्राकृतिक रूप से हमें प्राप्त नहीं होता है। तो इसीलिए हमारा इसका आंसर क्या होगा? Option number B is our correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 15 और 16। क्वेश्चन नंबर 15, the aggregates of which shape are preferred in cement concrete road. किस शेप के एग्रीगेट्स को हम लोग प्रेफर करेंगे अपने सीमेंट कंक्रीट रोड में, इलोंगेटेड या राउंडेड?
देखिए ये ऑप्शन जिस प्रकार से है उसके कारण यहाँ पे आंसर राउंडेड होगा। हम लोग इलोंगेटेड और फ्लैकी एग्रीगेट्स को कभी भी प्रेफर नहीं करते हैं। हम लोग कभी नहीं चाहते हैं कि इलोंगेटेड और फ्लैकी वाला एग्रीगेट हम लोग मिक्स करें कंक्रीट में, तो जब भी प्रेफर करेंगे फिर राउंडेड एग्रीगेट्स को प्रेफर करेंगे। लेकिन अगर कहीं पे क्वेश्चन ऐसा दे देगा आपको कि हम लोग एंगुलर को प्रेफर करेंगे या राउंडेड को, तो हम लोग फिर एंगुलर को प्रेफर करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन हमें चूज करने दिया हुआ है इलोंगेटेड और राउंडेड में, तो हम लोग कभी भी इलोंगेटेड को चूज नहीं करेंगे, वो कमजोर कर देगा, तो हम लोग राउंडेड से काम चला लेंगे। लेकिन जहां कहीं पे एंगुलर और राउंडेड दिया हुआ रहेगा तो हम लोग अपने एंगुलर को सिलेक्ट करेंगे, ध्यान रखिएगा, मिस मत करिएगा। 16 number question, black top road. तो ब्लैक टॉप रोड हम लोग अलकतरा से जो रोड बनाते हैं वहीं पे हम लोग ब्लैक टॉप रोड होता है वो, तो अलकतरा वाला जो रोड होता है वो फ्लेक्सिबल पेवमेंट होता है हमारा, यानी option number A is our correct answer. चलिए 17 और 18 नंबर क्वेश्चन, 17 में flexible pavement have low flexural strength, high flexural strength. मैंने लिखाया भी है आपको कॉपी में पहला लाइन, जो फ्लेक्सिबल पेवमेंट होता है उसमें हमारा नेग्लिजिबल या लो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होता है, और जो सीमेंट कंक्रीट रोड होता है जिसे कि हम लोग रिजिड पेवमेंट बोलते हैं उसमें हमारा हाई वैल्यू होता है फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ का, है ना। तो इसीलिए यहाँ पे फ्लेक्सिबल पेवमेंट मतलब बिटुमिनस रोड, मतलब लो या negligible flexible strength, flexural strength sorry. तो option number A is our correct answer. Next question, question number 18, the component of road immediately below the road surface. Component of road हमारा क्या होता था? सबसे नीचे हमारा सबग्रेड, सबग्रेड के ऊपर हमारा सब बेस, सब बेस के ऊपर हमारा बेस कोर्स, और बेस कोर्स के ऊपर हमारा सरफेस कोर्स यानी वियरिंग कोर्स। तो क्या ऑप्शन दे दिया है? The component of road immediately below the surface course. तो सरफेस कोर्स के नीचे हमारा जो रोड सरफेस है, जो रोड का लेयर है, वो क्या है हमारा? बेस कोर्स, यानी option number A base course. चलिए लास्ट का दो क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 19 और 20। क्वेश्चन नंबर 19, a layer of coating provided sometimes below the base course and wearing course. इस बेस, इस बेस कोर्स और इस सरफेस कोर्स यानी वियरिंग कोर्स के नीचे हम लोग जो कोटिंग प्रोवाइड करते हैं उसको क्या बोलते हैं? बेस कोट और दूसरा सील कोट। सील कोट आप लोगों को पता होगा, सील कोट हम लोग सरफेस कोर्स के ऊपर में बैठाते हैं। सरफेस कोर्स के ऊपर में हम लोग जो कोटिंग देते हैं बिटुमिन का उसको बोलते हैं सील कोट। और इस सरफेस कोर्स और बेस कोर्स के नीचे हम लोग जो कोटिंग देते हैं बिटुमिन का, जो एक लेयर देते हैं बिटुमिन का, उसको हम लोग बेस कोट बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, यानी option number A is our correct answer.
Last question, the wall constructed to resist the earth pressure of filling and traffic road, है ना। हम लोग जो अर्थ मटेरियल भरते हैं, जो फिलिंग हम लोग करते हैं, उसके अर्थ प्रेशर को रेसिस्ट कौन सा वॉल करता है, रिटेनिंग वॉल या ब्रेस्ट वॉल? ब्रेस्ट वॉल तो हम लोग हिल रोड में सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए बनाते हैं, ये तो अर्थ प्रेशर को रेसिस्ट नहीं करता है, अर्थ प्रेशर को नहीं झेलता है। तो अर्थ प्रेशर को झेलने के लिए, अर्थ प्रे-, प्रेशर का प्रतिरोध करने के लिए हम लोग रिटेनिंग वॉल को बनाते हैं। ध्यान रखिएगा हर समय ये रिटेन करता है, प्रेशर को झेलता है। और ब्रेस्ट वॉल को बनाने का पर्पस हमारा दूसरा होता है ना। रिटेनिंग वॉल हम लोग हर जगह बनाते हैं, जबकि ब्रेस्ट वॉल सेलेक्टेड जगह, जैसे जब हम लोग हिल रोड बनाते हैं तब हम लोग सिर्फ ब्रेस्ट वॉल बनाते हैं, और हर जगह हम लोग रिटेनिंग वॉल बनाते हैं जहाँ पे भी हम लोग मिट्टी को भर के एम्बैंकमेंट या फिलिंग तैयार करते हैं, तो उसके कारण जो लोड आता है उसको झेलने के लिए, उसको सहन करने के लिए हम लोग रिटेनिंग वॉल को बनाते हैं, और ये ट्रैफिक के द्वारा आने वाले लोड को भी ये संभालता है, ध्यान रखिएगा। तो इस तरह हमारा option number A is our retaining wall. चलिए इस तरीके से हमारा क्या है, ये सेट हमारा यहीं पे खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग नए सेट के क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे। Thank you.